वीडियो शुरू करने से पहले जो किसान भाई हमारे चैनल पर पहली बार आये निचे दिएगे लालक्षरों के सब्सक्राइब बटन को दबागर चैनल को सब्सक्राइब कर लेए किसान भाईों इस वीडियो में आपको फिर से एक नई जानकारी देने वाला हूँ और दोस्तों बिल्कुल सही जानकारी दूँगा इसके लिए आपको वीडियो को अंतर तक जरूर देखना पड़ेगा दोस्तों आप मेरी आवाज पर मत जाएए और वीडियो की क्वालिटी पर मत जाएए केवल इस वीडियो में जो बाते बताने वाला हूँ आप उन्हें सुन लीजेगा वो किसान भायो आपको इस वीडियो में खुश कपरी के साथ साथ इसी चीजे जानने को मिलेगी जिससे आपको पूरा पता लग जाएगा कि आने वाले दिनों में लैसुन का भाव क्या रहेगा अब दोस्तों बात की जाए लेसुन के भाव की तो लेसुन का भाव वरतमान में भी कापी अच्छा मिल रहे है और अब बात करें जोतिस सास्तर के अधार पर लेसुन का भाव क्या रहेगा तो दोस्तों आने वाले कुछ दिनों में लेसुन का भाव कापी हद तक बढ़ेगा और दोस्तों किसान भाइ अभी पोस्ट हडबडाट कर रहे है क्योंकि लोकडाउन लगने की इस्तिधी आ रही है तो किसान भाइ ये सोच रहे है कि हमारी फसल की बिकरी बाद में नहीं हो पाएगी अगर लोकडाउन लग जाएगा तो परंतु किसान भायो ऐसा बिलकुल नहीं है सरकार किसानों के लिए कुछ न कुछ अलग वेश्टा जरूर करेगी परंतु किसानों की फसलों की बिकरी जरूर करवाएगी दोस्तों वीडियो को अंतर तक जरूर देगना ताकि आपको एक स्टेफ भाई स्टेफ जहानकारी मिल सके और आपको अनुमान लग सकेगी लेस्टन का पाव कितना बढ़ सकता है दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर कर देजीगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देजीगा चले वीडियो की सुरुआत करती दोस्तों जोति साश्तर और कुछ आँगडों के आदार पर हमने अनुमान लगा है कि आने वाले कुछ दिनों में लेस्टन का पाव बढ़ सकता है क्योंकि पिछले कुछ दिन में लेस्टन के पाव में हमें तेजी देखने को मिली है परन्तों अभी होली के उकास के करण कुछ दिन तक मंडिया बन थी उसके हिसाब से जब मंडिया खुली तो एकदम से अचानक ज़्यादा आओके हुई लेस्टन की कि आने वाले दिनों में लेस्टन के बाव में कापी हद तक इजापा होगा और लेस्टन की डिमांड इस साल बहुत ज़्यादा है दोस्तों हर साल बारत में लेस्टन की डिमांड को पूरा करने के लिए विदेशों से आयात कर लिया जाता था उसे एनेक सेत्रों में लहसुन की जो डिमांड पूरी हो जाती थी और हमारी जो फसल थी वो ऐसे ही पड़ी रहा जाती थी या पिर कुछ छुटकर दाम में हमारी फसल को खरीद लिया जाता था परन्तु इस साल विदेशों से आयात नहीं होगा भारत में जो कमी है उस कमी को पूरा करने के लिए विदेशों से आयात नहीं होगा और उस कमी को पूरा करने के लिए हमारी जो लहसुन की फसले उस फसल को खरीद कर ही भारत में पूरती की जाएगी क्योंकि दोस्तों घरेलू उपयोग में भी लेसुन खाने की चीज़ों में बहुत आता है और अनेक परकार की अलग-अलग प्रोडक्ट बनाने में भी लेसुन का प्रियोग किया जाता है इस हैसाब से लेसुन की डिमांड सभी देशों में हैं परन्तु भारत में हम भारत की बात करें भारत की डिमांड को पुरा करने के लिए हमारा लेसुनी काम आएगा और हमारी लेसुन की खरीदी बिल्कुल सही वाजिब दाम पर की जाएगी तो दोस्तों जहती सास्तर यह कहता है कि अगर लेसुन की पेदावार कम हुई होती है अगर लैसन की हम खिसान पाव के पैदावर कम हुई है तो सवाब ये लैसन का पाव बढ़ेगा ही इस साल पैदावर भी बहुत कम हुई है क्योंकि अनक सेत्रों में पानी की कमी और कई बिमारियों के कारण जो है पूर्ती नहीं हो पाई थी तो दोस्तों इस हिसाब से भी लैसुन के पाव में कापी तेजी देखने को मिलेगी और अनुमान के अदार पर लैसुन का पाव 15,000 के पार जाएगा दोस्तों उम्मेद करताओं वीडियो आपको पसंद आया होगा पसंद आया तो लाइक शेयर कमेंट जरू करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद जय जवान जय किसान